आपका स्वागत आजमाए हैं कादियां की पवित्र धर्ती के उपर आपका स्वागत आजमाए हैं कादियां की पवित्र धर्ती के उपर जो की सदियों से मिशूर है और जिसमें हम देख से थे कि अमन भाईचारे का संदेश लिए जमाते एमदिया जिन्नोंने सारी जिन्दगी लोगों को एक नई जिन्दगी दी है और यहाँ यहाँ यह फूल खिला है वहाँ बहाँ लोगों के मन में प्यार सथ बावना एक नई जो है एक आप सी भाई जारे की जो है भावना पैदा होती है अभी हम तन्वीर खादम जी के साथ हैं जो परवर्खता हैं सर स्वागते हैं आपका हमारे इस पैशे शमूर बहुत बहुत तन्वाद तोड़ा तुसी मोका देता है अगल करंदा और जिसना की तो सुन चुक्कियू है अप मुस्लिम जमात नाल साधा संब्ध है जिसनेटर जेड़ा कादिया है नेशनल सेंटर इंटरिनेशनल जेड़ा स्टेम जेड़ा हूँ डंडन देविच है असल देविच बुनियादी गाले है सोचनवली गाले है کہ دنیا देविच बदमनी है क्यों दुनिया में बदमनी इसलिए है कि एक तो इनसान खुदाताला से प्रमात्मा से ईश्वर से दूर जा पड़ा है ईश्वर का ड़र इनसान के दिल में नहीं रहा मानव के दिल में नहीं रहा इसलिए वो बगैर खौफो खौफ के हर ऐसा गलत काम करता है जिससे दुनिया में बदमनी पैदा होती है लोगों के हक खुकूग जो है वो छिन जाते हैं और दूसरी बात ये है कि इसी वज़ा से इनसान जो है पर इनसान से दूर हो गया आपसी नफरतें पैदा हो गई हैं कहीं मख़ब के जगड़े हैं कहीं जात पात के जगड़े हैं कहीं जबानों के जगड़े हैं कहीं रंगों नसल के जगड़े हैं बानी जमात एहमदिया जो कादियान में आये फॉंडर ओफ एहमदिया कुबिनिटी उन्होंने आकर यही दो बातें पेश की है कहा कि मैं दो ही बातें लेकर आया हूँ एक बात तो यह है कि मैं लोगों का तालुक संबन्ध स्थापित करवाद हूँ उस परमात्मा से ईश्वर से अल्ला से गाड़ से जिससे उसका संबन्ध तूट चुका है दोवारा संबन्ध स्थापित करवाद हूँ और दूसरी यह है कि इनसान इनसान का जो दुश्वन हो रहा है खून का पैसा हो रहा है एक इनसान को दूसरे इनसान का भाई बना दू ऐसा भाई जैसे एक पेट से दो भाई होते है तो ये मकस्द है जबाद का और यही जवाति-हमदय के बानीने अपने आने का मकस्द बताया है और इसी को लेकर जमातِ हमदिया सारी दुनिया में परचार परसार कर रही है, कोशिश कर रही है और हमारी ये इच्छा है, खाहश है और हमारी ये मिशन है काश दुनिया में अमन, सलामती और शानती भाईचारा पैदा हो जाए और हमारा मानना ये है कि दुनिया में भाई-चारा तबी पैदा हो सकते है ज़िए अलपरमात्मा के करीब हो खुदा के करीब हो खुदा की महबत उसके दिल में पैदा हो जाए खुदा की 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 खुदा कि सब एक स्टेट जाकर हम तमाम धरमों के जो बड़े बले लीडर हैं उनको बुलाते हैं और उनको कहते हैं कि आईए और यहां बताईए कि आपके धरम के जो रिशी मुनी गूरु आतार हैं उनके क्या संदेश दी है क्या अच्छी शिक्षा दी है ताकि लोगों को पता लगे कि सब पाक हैं पयंबर एक दूसरे से बेहतर कि सबी पवित्र हैं ये आतार सबी पवित्र हैं ये बानी जाए हमारा ये मानना है कि परमात्मा के जितने भी आतार हैं वो पवित्र हैं सबी और एक से बढ़कर एक है इसलिए जमातِ हमदिया एक तो सरफधरम समेलन सारी दुनिया में आयोजन करती है हंदोस्तान में भी हर ये सरफ यहां पर नहीं आपने देखा होगा कि वे अब कादियान के जलसा सलाना हमें आये होंगे जो इटलन नेशनल लेवल का जलसा होता है कई मुलकों के लोग यहां शामिल होते हैं यहां भी एक दिन हम सरफधरम समेलन का आयोजन करते हैं और उसके बाद फिर हर बड़े शहर में हर सूबे में सरफधरम समेलन का आयोजन किया जाता है और पीस के सलसले में कानफरंस से होती है तो इसलिए मकस्द यही है कि दुनिया में अमन शानती पैदा हो और हमारा माना यह है कि जब दुनिया में लोग एक दूसरे के धर्मों का जो समझेंगे तो उनका इहतराम भी करेंगे उनके करीब होंगे आपसी महबत और प्यार प्रदा होगे सिर्फ जमाद नहीं बलके जमाद एहमेदिया को हेड है हमारे खलीफा हजरत मिर्जा मसरूर हमस सहे वो तो बड़ी कोश्चें कर रहे है सारी दुनिया के बड़े बले पेटफार में जाके बड़े बड़े एवानों में जाके और असेम्बली हाल अनमें जाके दुनिया को बता रहे हैं कि देखो दुनिया परमात्मा से ईश्वर से दूर हो गई है अगर तुम परमात्मा के साथ जड़ोगे तो दुनिया मेमन होगा और इसी वज़े से जो है ना, आज ना-इंसाफिया है ना-इंसाफिया की वज़े से पर दुनिया में बढ़ describe the idea ना-इंसाफिया की होती है ना-इंसाफिया इसलिこछ होती है कि इन्सान खुदा का खुफ नहीं करता खुदा से दूर जा चुका होता है तो हजडत, मिर्जा मसरूर हमाँज साहब जो हमारे रुहानी इमाम है वो सारी दुनिया में ज़ है घूं घूं कर संदेश दे रहे हैं कि देखो परमात्मा के साथ जुड़ो खुदा के साथ जुड़ो और खुदा कसा जुड़ोगे तो तो तुम अमन में आ जाओगे शाटी तुमें मिलेगी और फिर ये है कि ये जो दुनिया में अब तो बहुत हम करीब देख रहे हैं कि वर्ड वार का जो है वो खत्राइ जो है मड़ा रहे हैं दुनिया में जमातِ احمدی के इमाम तो आज से निया आज से 6-7 साल पहले से दुनिया को आगा कर रहे हैं वार्निंग दे रहे हैं कि देखो बच जाओ बच जाओ और अपनी गलत हरकतों से बाज आ जाओ और अगर तुम इन बातों से बाज ना आए तो फिर वड़ वार जो है मूँ फाड़ की उसके बावजूद जो है वो लोगों ने इस बात को नहीं समझा और आज देख लें वड़ वार जो है बिलकुल हमारे बिलकुल करीब आ गई है और ऐसे लगता है कि अब शुरू हुई कि कल शुरू हुई परसों शुरू हुई तो ये हालात पैदा हो गए है इसलिए ज कि हम अगर सारे दुनिया के जो पेशवा हैं जो रिफार्मर हैं जो गुरू है वो सब हमारे हैं और हर इनसान अगर यह समझ लेगा सबी दुनिया में आने वाले हमारे हैं जो दुनिया में आपसी भाईचारा पैदा हो जाए तो अब आप प्यार पैदा हो यही एक तरीक ह और इस सिरे जमाते हम दिया कोशिश कर रही है और यही जमात का स्लोगन है कि लफ फार आल, हिटर्ड फार नन महबत सब के लिए नफरत किसी से नहीं हमें समादिया आपका धन्यवाद आपके इंसिट्यूशन है क्या किना चाहेंगी कि जमाते हम दिया इसके साथ नोगों को सेथ सुस्थ दूहूल थे जो कि कादिया में हमने देखा कि नूर हॉस्पिटल के रूप में एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल चल रहा है जसमें लोगों को सेथ दी जा रही है और उन लोगों को जो पैसा ज़दा नहीं कर सकते उनके लिए ये हॉस्पिटल वर्दान बना हुआ है इसके साथ साथ विद्या के दान के केंदर और इसके साथ साथ हमेशा जमात एम दिया एक ऐसी किलास है जो आर रॉंडर है जिसने हर फील्ड में चाहे वो खेलों का फील्ड है चाहे वो स्टडी का फील्ड है चाहे वो हेल्थ स्वाओं का फील्ड है हर फील्ड में ये जो है स्वाओं अपनी नबा रही है बिल्कुल इसमें शक्नी आपने शी कहा जमात जो है वो सेवा कर रही है और सारे दुनिया के अंदर कर रही है सिर्फ खादिया में नहीं आपने तो नूर अस्पताल का जिकर किया है मैं आपको बताओं कि ये हमारा मानने ये है कि इनसान इनसान के करीब हो इनसान इनसान से महबबत करे तो सिर्फ इनसान से बातों से तो महबबत करने से बात ना बनती लोगों की सिवा भी करने चाहिए लोगों की खिद्मत करने चाहिए और यह जमाद का माटो है जमाद का मकसद है और इसलिए जमाद एहमदिया ने आप सुनूर अस्टार में तो उसके इलावा एक फ्री होमेपेथिक डिस्पेंसरी चल रही है जिससे लाखों लोग हर साल फायदा उठाते हैं और यह मैं आपको बताओू रिशीजी के बात यह है कि सिर्फ हिंदोस्तान इस कादियान में नहीं बलके हिंदोस्तान भर में फ्री होमेपेथिक डिस्पेंसरी चल रही हैं जो सेवा कर रही हैं और भी दुनिया भर में एसकुल हैं कॉलिज हैं जिनके जरे से जमाते महब्बत हासिल हो तो जमात अहमदिया जिस तरह भी कोशिश कर हो सकती है जतना उसके अंदर जितनी उसकी समर्था है उसके मताबिक कोशिश करती है गरीब बच्चों को जो है तालीमी वजीफे वगरा दिये जाते हैं वो गरीबों को जो है मदद इंदाद होती है तो यह जम कि अंदर हो या विद्य का लाइन हो उसरे जमाद एह जहां तक मुमकिन कोशिछ करती है और मकसद ही है कि मानवता के सेवा हो और परमात्मा और खुदा हम से राजी हो जाए यही जमाद एहमन का ने हमें समा दिया और हम चाहेंगे किस चैनल के मादम से आप जैसे शान्ती का पेगाम सारे वर्ड में फिला रहे हैं और जमात एमदिया के मादम से जो भी दर्शकिस से जुड़ें उनके जिंदगी में भी वही खुशिय हो और उनके मन में भी अल्ला ताला से प्यार करने की भावना और आपसी खत्म करके एक पॉपट अफटी जो हैं उनके ब्याई आपका बहत बहुत धन्यवास बहुत धन्यवास भूवत धन्यवास